नमस्कार सभी साथियों को, मैं मोनिका सिंह आप सभी का बहुत स्वागत करती हूँ RWA Civil Services YouTube channel पर। और जैसा कि आप सभी इस चीज़ से परिचित हैं कि आज 11 फरवरी को आप लोगों का एग्ज़ाम हुआ है समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी का। और जैसा कि RWA की ओर से आप लोगों को सभी को, ये चाहे यूट्यूब की बात करें या अधिकारी बैच की, पिछले सितंबर माह से आप लोगों को लगातार पढ़ाया जा रहा है, खासतौर पर अधिकारी बैच में। तो आज आप लोगों ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया होगा, लगातार आप लोगों के रिव्यू भी आ रहे हैं। इस वाले सेगमेंट में मैं यहाँ पर हमारी टीम के द्वारा भेजे गए जनरल स्टडीज यानी जो 140 प्रश्न हुए थे सुबह वाली शिफ्ट में साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह, सामान्य अध्ययन, उसके सभी प्रश्नों की उत्तर कुंजी यानी आंसर की बताऊंगी। शिवानी मैडम हिंदी वाला सेगमेंट आपका कराएंगी। और एक बात और ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो एक विश्लेषणात्मक आप लोगों को एक एनालिसिस कराया जाएगा अपने अपने सेगमेंट का, वो कल सुबह कराया जाएगा। अभी आप यहाँ पर देखेंगे कि जो हमारे आंसर्स आंसर्स हैं, केवल केवल आंसर, उसको मैं यहाँ पर आपके सामने लेकर के आ रही हूँ। ठीक है, तो चलिए साथियों शुरू करेंगे। यहाँ पर उत्तर प्रश्न हो सकता है थोड़ा सा धुंधला आप लोगों को दिखे, परंतु प्रश्न अच्छी तरीके से आप देख लीजिएगा। मैं रेड पेन ले लेती हूँ, देखेंगे। पहला जो प्रश्न है, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिसमें एक को अभिकथन यानी असर्शन, दूसरे को रीजन बताया गया है। जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ती है पानी का क्वथनांक घटता है, कारण ऊंचाई के साथ वायु मंडल दाब बढ़ता है। अब आपको सही उत्तर का चयन करना है। इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए यानी असर्शन सत्य है, किंतु रीजन यहाँ पर असत्य हो जा रहा है। दूसरा देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा या से शहर वर्तमान में अफगानिस्तान में स्थित नहीं है? यहाँ पर आपका गजनी, फरगना, कांधार, समरकंद, इसके अंदर ऑप्शन संख्या ए दो और चार, दो और चार, ये यहाँ पर इसका सही विकल्प हो जाता है। सैयद वंश के सुल्तानों का सही कालानुक्रम क्या है, आपको बताना है। इसमें प्रश्न संख्या तीन के अंदर खिज्र खान, मोहम्मद शाह, मुबारक शाह, अलाउद्दीन आलम शाह, सही कूट का चुन करके उत्तर देना है। ऑप्शन संख्या सी एक, तीन, दो और चार, यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं। मेरे हिसाब से सही आपको दिखाई दे रहा है, सही तरीके से दिखाई दे रहा है क्या क्या है ना। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार की ओर हम मूव कर रहे हैं। यहाँ पर ये क्वेश्चन आपका जो है मैथ, रीजनिंग, साइंस सभी के क्वेश्चन को मैं आंसर की केवल कराऊंगी, बाकी आपके अध्यापक कल आपको ये चीजें करा देंगे। क्वेश्चन नंबर चार के अंदर ऑप्शन है C one ampere. Question number next की ओर चलते हैं और यहाँ पर कुछ प्रश्न मैं छोड़ूंगी यानी कि स्टार लगा दूंगी, उस पर आपके जो भी सब्जेक्ट एक्सपर्ट है वो आपको उत्तर दे देंगे। ठीक है, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर छह देखते हैं। भारत के महान्यायवादी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है।
यहाँ पर इसमें क्वेश्चन नंबर छह के अंदर आपका उत्तर सी हो जाता है, अर्थात जो ऊपर दोनों कथन दिए गए हैं उनमें से कोई भी सत्य नहीं है। वे प्रधानमंत्री की मर्जी तक पद पर बने रहते हैं, संसद सदस्य के विशेषाधिकार के हकदार नहीं है, न तो एक न तो दो, सी ऑप्शन। अगले प्रश्न की ओर मूव करेंगे। प्रश्न संख्या आठ, प्रश्न संख्या सात आ जाती है यहाँ पर। स्विमिंग पूल के वास्तविक गहराई से कम गहरा प्रतीत होने का क्या कारण है? इसके अंदर ऑप्शन संख्या सी यानी अपवर्तन, अपवर्तन। अगले क्वेश्चन पर आएंगे। यहाँ पर कुछ प्रश्नों पर मैं जरूर स्टार लगाऊंगी ताकि आप उन पर कल डीप एनालिसिस के दौरान चीजों को अच्छी तरीके से समझ सकेंगे। यहाँ पर आपका नौवां क्वेश्चन भी स्टोन, स्टार लगा हुआ है। दसवां, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करें और इन्हें सही क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में व्यवस्थित करें, सबसे पहले से प्रारंभ करते हुए आखिरी गतिविधि तक। यहाँ पर है पाई मेसन की खोज, न्यूट्रॉन की खोज, इलेक्ट्रॉन की खोज और प्रोटॉन की खोज। ऑप्शन संख्या सी यहाँ सही उत्तर है, थ्री, फोर, टू और वन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा आपका क्वेश्चन संख्या ग्यारह। क्वेश्चन संख्या ग्यारह आप देख सकते हैं, इतिहास का क्वेश्चन है और लंबा क्वेश्चन है ये थोड़ा सा, तो इसको पढ़ के हम यहाँ पर अपना टाइम थोड़ा ये नहीं करेंगे। इसमें सर ने आपको उत्तर दिया है कि या तो बी हो सकता है या ऑप्शन संख्या ए भी उत्तर हो सकता है। कल डिटेल एनालिसिस में सर आपको इसकी व्याख्या कर देंगे। क्वेश्चन नंबर बारह, एक धनराशि सात प्रतिशत सालाना ब्याज की दर पर, अर्थात ये आपका गणित का क्वेश्चन है और बारहवें क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा डी, पाँच सौ आठ रुपये। पाँच सौ आठ रुपये तीन वर्ष में ये यहाँ पर आपकी चीजें हो जाएंगी। ठीक है, सेम सवाल सेम है बच्चों का बुकलेट कुछ का। ठीक है, कौन सा बुकलेट हुआ बच्चे ये एक बार बताएं आप मुझे, कौन सा बुकलेट हुआ आपका ये। थर्टीन नंबर क्वेश्चन देखेंगे, ये आपका करंट अफेयर्स का क्वेश्चन हो जाएगा, इसको जो है आपके अध्यापक आपसे बता देंगे। चौदहवें नंबर का क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पर कह रहे हैं कि नीचे दिए गए चार युग्मों में से कितने युग्म सही सुमेलित हैं। यहाँ पर फोर्टीन नंबर में आपका ऑप्शन संख्या डी यानी वर्षा वन अनुसंधान जोरहाट, वर्षा वन अनुसंधान जोरहाट, ये इसका सही उत्तर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की ओर मूव करेंगे। क्वेश्चन नंबर है पंद्रह, जिसके अंदर परासरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। यदि अर्धपारगम्य झिल्ली विलायक और विलयन के मध्य रख दी जाए तो विलायक के अणु इस झिल्ली में से निकलकर शुद्ध विलायक से विलयन की ओर प्रवाहित हो जाते हैं।
विलायक के प्रवाह की यह प्रक्रिया प्रतिलोम परासरण कहलाती है। इसमें आपका उत्तर आ जाएगा क्वेश्चन नंबर पंद्रह। इसमें बच्चे स्टार लगा हुआ है, सर आपको कल अच्छी तरीके से बता देंगे। क्वेश्चन नंबर है सोलह, जिसके अंदर यूपी बजट से आपका यह सवाल पूछा गया है। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन में बजट का आकार यहाँ पर आपको एक करोड़ में फिगर दिया है और फिर फिस्कल डेफिसिट भी दिया है। केवल दो, केवल दो इसके अंदर आपका उत्तर सही है, बाकी गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहता है जी, अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या अट्ठारह देख लेंगे। कुछ प्रश्नों को जिनको मैं बीच में छोड़ रही हूँ उन प्रश्नों पर आपके अध्यापक आपसे एक डिटेल्ड एनालिसिस करा देंगे, ठीक है, तो आप उनको वहां से चेक कर लेंगे। कल ही है ये, आपको ज्यादा प्रतीक्षा नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। अठारहवां प्रश्न है, बीज गुणन चरणों की निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करें और उन्हें प्रारंभिक चरण से अंतिम चरण तक सही तरीके से आपको बताना है। यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, चार, एक, दो और तीन, यह इसके अंदर उत्तर सही हो जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न संख्या उन्नीस। प्रश्न संख्या उन्नीस आपका आ जाता है यहाँ पर, जिसके अंदर है कि असर्शन और रीजन दिया है। भारत विश्व में जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है और भारत का जूट उत्पादन पीली क्रांति के कारण बढ़ा है। उन्नीसवें प्रश्न के अंदर आपका आंसर है बी, ए सत्य है किंतु आर असत्य है। क्वेश्चन संख्या बीस, जिसमें असर्शन रीजन का ही यह भी प्रश्न है आपका, जिसमें भी आपका बी उत्तर सही है, ए और आर दोनों सत्य हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता। यह आपका रोस रोस्कोमोस के चंद्रमा पर लूना 25 मिशन से संबंधित है, अतः आप यहाँ पर इसको देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। रिव्यू आपसे बच्चे लिए जाएंगे बाद में क्लासेस के, ठीक है। अभी फिलहाल के लिए आप केवल व्याख्या पर कॉन्सेंट्रेट करें, ठीक है। इक्कीसवां सवाल आपके सामने है, जिसमें लिखा हुआ है y का x परसेंटेज किसके y परसेंटेज के बराबर होगा। यहाँ पर a यानी x के बराबर होगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 22, जहां पर असर्शन और रीजन का सवाल है। सर्दी के मौसम में भारत का अधिकांश भाग शुष्क रहता है और इसका कारण यह है कि शीत ऋतु के दौरान देश के अधिकांश भाग उत्तर पूर्वी व्यापारिक हवाओं के प्रभाव में रहते हैं। क्वेश्चन संख्या 22, जिसके अंदर उत्तर हो जाएगा डी, ए सत्य है किंतु ए सत्य है किंतु आपका यहाँ पर यह असत्य हो जाता है आर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 23 की ओर मूव करते हैं। क्वेश्चन संख्या 23 यहाँ पर आ जाता है, सूची एक को सूची दो से आपको मिलान करना है, ठीक है। देखेंगे कि भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, सत्रिया, कथक, उस तरफ आपके स्टेट लिखे हुए हैं, ठीक है।
क्वेश्चन संख्या तेईस, कुछ आपके स्टेट हैं, दूसरी तरफ आपके जो है राज्य और डांस, इसमें आपका ए हो जाएगा, यानी कि ए भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, सत्रिया और आपका कथक, ठीक है। ए के अंदर आपका हो गया वन, बी में हो गया थ्री, सी में हो गया फोर और डी में हो गया टू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौबीस है। क्वेश्चन नंबर चौबीस में उत्तर प्रदेश के चरकुला नृत्य के संदर्भ में निम्न कथनों पर आपको विचार करना है। चौबीस में केवल दो सही है, अर्थात उत्तर संख्या डी। इस नृत्य में पर्दा ढके महिलाओं अपने सिर पर बड़े बहुस्तरीय गोलाकार लकड़ी के पिरामिडों को बैलेंस करती है और कृष्णा के गीतों पर नृत्य करती हैं, डी। अगले प्रश्न की ओर मूव करेंगे यहाँ पर। नेक्स्ट, ये की एकदम से ऑथेंटिक तरीके से बनाई गई है, ठीक है। आप यहाँ पर जो है इसको अच्छी तरीके से देखते हुए चलें। जिन प्रश्नों में कुछ भी डाउट है आप वहां पर देखेंगे कि अंग्रेजी को मान्यता प्रदान की जाएगी। क्वेश्चन नंबर 25 के अंदर आपका आंसर हो जाता है सी। यदि किसी वर्ष में 25 अक्टूबर को गुरुवार है तो 5 इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन संख्या 26, जिसके अंदर आपका ऑप्शन नंबर बी ए असत्य है किंतु आर सत्य है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट यानी 27 को देख लेते हैं। यहाँ पर कुछ कथन और कारण दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 27 के अंदर answer will be B. B में है ए और आर दोनों सत्य हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। क्वेश्चन नंबर 28 जिसके अंदर सी उत्तर हो जाएगा, ए में दो, बी में एक, सी में चार, डी में तीन। क्वेश्चन नंबर उनतीस जो आपका असर्शन और रीजन का सवाल है। क्वेश्चन नंबर उनतीस के अंदर आपका उत्तर हो जाता है ऑप्शन संख्या सी, ए और आर दोनों सत्य हैं और आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है, ठीक है। अगला प्रश्न हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीस, यूरोप में राइन नदी के संदर्भ में आपसे सवाल पूछा है जिसका उत्तर हो जाएगा बी, केवल दो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इकतीस, यहां पर आपसे इकतीसवें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है रुद, रुद्रमा के संबंध में, अतः इकतीस में ऑप्शन संख्या सी यानी ए और दो दोनों। क्वेश्चन संख्या बत्तीस जिसके अंदर आपका आंसर डी, ए और मतलब फर्स्ट एंड सेकंड दोनों सही हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस जिसमें भारतीय संविधान की छठी अनुसूची के विषय में पूछा गया है, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, ऑप्शन संख्या डी। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर चौंतीस। क्वेश्चन नंबर चौंतीस पर मैं यहाँ पर अभी फिलहाल के लिए स्टार लगा रही हूँ, ठीक है। अगला आ जाता है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, यहाँ पर आपका आंसर हो जाता है बी यानी vitamin C scurvy, B folic अम्ल इसमें तीन है, सी में वन है और डी में दो है, ऑप्शन संख्या बी। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा धुंधला लिखा हुआ है हमारे पास में जो पेपर है, उत्तर प्रदेश के संदर्भ में क्वेश्चन है छत्तीसवां, जिसका आंसर हो जाएगा ओनली वन, ओनली वन यानी बी ऑप्शन इसके अंदर सही है।
क्वेश्चन संख्या सैंतीस, सैंतीसवें में आपका डी ऑप्शन हो जाएगा, एक, चार, तीन और दो। अड़तीसवां सवाल देख लेते हैं। अड़तीसवें क्वेश्चन के अंदर ऑप्शन संख्या बी, ए और आर, ए और आर दोनों सत्य हैं, आर ए की सही व्याख्या भी करता है। ठीक है जी, ओके। यहाँ पर नेक्स्ट देख लेते हैं अगला प्रश्न उनतालीस। उनतालीसवें प्रश्न के अंदर पूछा गया है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। ए और दो दोनों के दोनों कथन यहाँ पर सही हो जाएंगे। चालीसवां प्रश्न आ चुका है और चालीसवें प्रश्न आपका इकोनॉमी का है। बैंकों के राष्ट्रीयकरण का प्रथम चरण, द्वितीय चरण, ये सब आपसे पूछा गया है। चालीसवें सवाल के अंदर ऑप्शन संख्या सी, एक, तीन, दो और चार। नेक्स्ट है बैंक के लेन देन में पिन का क्या अभिप्राय है, तो यहाँ पर पर्सनल आइडेंटिफिकेशन नंबर, ऑप्शन संख्या सी। नेक्स्ट आ जाता है, इस पे मैं स्टार लगा रही हूँ, कल आपके अध्यापक आपको बता देंगे। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर तैतालीस, जिसमें आपसे पूछा गया है असर्शन और रीजन। यहाँ पर उत्तर है डी, ए और आर दोनों सत्य हैं, आर ए की सही व्याख्या भी करता है। बुरहान उल मुल्क चवालीसवें क्वेश्चन में ऑप्शन संख्या बी, ए और दोनों दोनों इन बंधुओं के बारे में सत्य कथन हो जाते हैं। चवालीस के बाद हम मूव कर लेते हैं अपने अगले प्रश्न पर, जो रहेगा क्वेश्चन नंबर 45। यहाँ पर असर्शन रीजन का फिर से क्वेश्चन पूछा गया है 45 में, जिसमें उत्तर संख्या सी, ए सत्य किंतु आर असत्य है, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है छियालीस। छियालीस के अंदर रूस में कुजबास क्षेत्र के संदर्भ में आपको बताना है कौन सा कथन सत्य है। ए और दोनों, ए और बी दोनों, यानी ऑप्शन संख्या ए यहाँ पर आपका सही जो है उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 47 है, सैतालीस नंबर प्रश्न की ओर। असर्शन रीजन का क्वेश्चन है इतिहास का। भाई आपसे अक्टूबर 1940 में गांधी जी ने कुछ चुने हुए लोगों द्वारा सीमित सत्याग्रह का आह्वान किया। सैतालीसवें क्वेश्चन में ऑप्शन संख्या बी यानी ए तो सत्य है किंतु यहां पर जो रीजन दिया है वह असत्य है। अड़तालीसवां सवाल विपिन चंद्र पाल के संदर्भ में है, जहां पर question number option number B, A और बी दोनों ही आपका सत्य हो जाता है। क्वेश्चन नंबर है उनचास यानी 49, जिसमें तेल शोधनशाला और राज्यों को मैच कराना है आपको। 49 में आंसर हो जाता है डी, अर्थात ए में दो है, बी में ए है एक है, सी में चार यानी बी ना आपका मध्य प्रदेश और डी में है तीन। अगला पचासवां क्वेश्चन आपका मैथ से आ जाता है कि यहाँ पर यदि ए बटे B plus Y by B बराबर वन, अर्थात इसके अंदर आपका पचासवें के उत्तर हो जाएगा ए।
जीरो। नंदिनी कृषक समृद्धि योजना, यहाँ पर मैं आपके सामने स्टार लगा देती हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन बावनवा, सिलकियारा सिलकियारा सुरंग में 200 वाट क्षमता के 15 बल्ब हैं। बावनवें सवाल में उत्तर हो जाएगा बी 72 यूनिट। नेक्स्ट क्वेश्चन इतिहास से होगा, फर्रुखसियर और इन सब पर आपको कालक्रम में विचार करना है। तिरपनवें क्वेश्चन का उत्तर हो जाएगा ए, यानी थर्ड, सेकंड, वन और फोर्थ। अगला प्रश्न रहेगा क्वेश्चन नंबर चौवन, स्टार है। क्वेश्चन नंबर पचपन, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित सही क्रम कौन सा है? पचपन में बी, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और लोकतंत्र। ठीक है, अगला सवाल हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 56, पंचायती राज के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य हो जाएगा? सी, पंचायती राज संस्थाओं का चुनाव राज्य चुनाव आयोग के पर्यवेक्षण में होता है। एगमार्ग के संबंध में निम्न कथनों में से कौन सा सही है? केवल एक, जहां पर ऑप्शन संख्या बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 58 है। 58 में आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश के संदर्भ में आपसे सवाल पूछा गया है। 58 में ना तो एक ना तो दो, यहाँ इसका उत्तर हो गया बी। अगला प्रश्न आएगा 59, जहां पर आपसे तांबे के बारे में पूछा गया सवाल, उत्तर प्रदेश विशेष का सवाल है। ऑप्शन संख्या डी केवल दो। साठ में जौनपुर को सिराज ए हिंद के नाम से जानते हैं, असरसन। रीजन है जौनपुर शर्की काल में शिक्षा के महान केंद्र के रूप में जाना जाता था। साठवें क्वेश्चन में उत्तर संख्या बी, ए और आर दोनों सत्य हैं, आर ए की सही से व्याख्या करता है। ठीक है, कोई बात नहीं, जिन बच्चों के गलत हो रहे हैं वो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ जाएंगे यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन 61, जहां लिखा है रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है। 61 इसमें आ जाएगा सी, गति का संरक्षण। पंजाब के विलय के संबंध में निम्न कौन सा कथन असत्य हो जाएगा? ऑप्शन संख्या सी, दिलीप सिंह को यहाँ वार्षिक पेंशन दी जाती थी। ऑप्शन संख्या सी उत्तर है बिल्कुल सही। यहाँ पर अगला प्रश्न देखेंगे 63, जिसके अंदर मैथ से संबंधित कुछ चीजें पूछी गई हैं। ऑप्शन संख्या सी यानी 30, ऑप्शन संख्या सी यानी 30 आपका सही उत्तर है। यहाँ पर देखेंगे अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या चौसठ पूछा गया है। ये आपका जो है करंट का क्वेश्चन है, आपके अध्यापक आपको कराते हैं। इसरो द्वारा लॉन्च किए गए, ये भी आपको जो है 65 में आंसर हो जाएगा इसका। इसे मार्स ऑर्बिटर भी कहा जाता है और नवंबर 13 में लॉन्च किया गया था। फर्स्ट एंड सेकंड यानी बी उत्तर हो जाएगा। यहाँ पर अगला प्रश्न देखेंगे क्वेश्चन नंबर 66 पर मैं जो है यहाँ पर आपके लिए स्टार लगा देती हूँ, कल के डिटेल्ड एनालिसिस में इसे करा दिया जाएगा। सड़सठवां क्वेश्चन, कौन से कथन गलत हैं?
यहाँ पर देख रहे हैं मौलिक अधिकार से संबंधित, अनुच्छेद 21 से संबंधित और भारतीय संविधान से संबंधित चीजों पर बात बात पूछी गई है। इसके अंदर आपका बी, सी और डी ये सही हो जाते हैं। इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग ऑप्शन संख्या डी बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा 67 का। अगला प्रश्न देख लेते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट आ जाता है 68 नंबर। 68 नंबर सवाल में आपका उत्तर है ए। यहाँ ए में चार, बी में तीन, सी में दो और डी में एक। अगला है 69 नंबर प्रश्न। 69 पर स्टार लगा लीजिए, ये आपको बता दिया जाएगा आपके पॉलिटी के अध्यापक के द्वारा कल। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्तरवां क्वेश्चन, सेवेंटी सेवेंटी क्वेश्चन में ऑप्शन संख्या सी यानी कि केवल दो सही है। जाम्बेजी नदी पर यह स्थित है। अफ्रीका में विक्टोरिया जलप्रपात के संदर्भ में आपसे सवाल पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकहत्तरवां क्वेश्चन और इकहत्तरवें क्वेश्चन के अंदर आपका आंसर आ जाता है 71 के अंदर। ये मैथ्स का क्वेश्चन है और सी इसके अंदर रीजनिंग का सी यानी उत्तर नॉर्थ, इसमें उत्तर सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे 72, असर्शन और रीजन से संबंधित सवाल पूछा गया है जिसमें ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक होगा। ए और आर दोनों सत्य हैं, आर ए की सही व्याख्या करता है। 73 क्वेश्चन यहाँ पर बी उत्तर हो जाएगा राजस्थान चूना पत्थर से संबंधित। 74 नंबर क्वेश्चन के अंदर डी हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं। गाजा पट्टी के संदर्भ में पिछहत्तरवां क्वेश्चन सी सही हो जाएगा, एक और दो दोनों सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे अब। अगला छिहत्तरवां सवाल जो कि उत्तर प्रदेश के संदर्भ में है, क्वेश्चन नंबर 76, यहां पर इसका उत्तर हो जाएगा ए केवल एक। 77 जिसमें आपसे पूछा गया है दर्शनीय स्थलों के बारे में, यहां आपका उत्तर संख्या सी ये बिल्कुल ठीक हो जाता है। अठहत्तरवें क्वेश्चन में ए यानी कॉफी बोर्ड हैदराबाद में नहीं है, सुमेलित जो नहीं है वह आपको बताना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चे क्वेश्चन नंबर 79, सूची को मिलान करना है। यहाँ पर ऑप्शन संख्या सी, ए में दो, बी में एक, सी में चार और डी में तीन उत्तर सही हो जाता है। 80 सवाल में बी थालघाट, भोरघाट और पालघाट। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्यासीवा, जिसके अंदर आपको स्टार लगाना है, आपके कल एक्सपर्ट आपको इसका क्वेश्चन करा देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन है बयासी, बयासी तिरासी भी इसी पेज पर है, देख लेते हैं। बयासी नंबर क्वेश्चन में उत्तर है बी यानी एट, बी यानी एट। तिरासी नंबर क्वेश्चन में उत्तर हो जाएगा सी, ए में तीन है, बी में चार है, सी में एक और डी में दो। अगला प्रश्न है।
चौरासी नंबर तुलसीदास से संबंधित सवाल है। यहाँ पर आपका उत्तर रहेगा सी, यानी केवल एक। तुलसीदास का जन्म बांदा जनपद के राजापुर नामक ग्राम में हुआ था। पिचासी सवाल आपका जो है घड़ी और समय से रिलेटेड है। यहाँ पर सी उत्तर तीन सौ चौरासी डिग्री बिल्कुल ठीक है। अगला सवाल छियासी नंबर, छियासी नंबर पॉलिटी से है, जिसके अंदर आपका उत्तर हो जाएगा ए, ए में तीन, बी में चार, सी में दो और डी में एक। अनुच्छेद और संविधान से संबंधित यह आपका सवाल है। अगला प्रश्न है जनसंख्या से, इसमें थोड़ा डाउट है, doubt in the sense exact figure नहीं देने के कारण, तो इकतीस दशमलव दो परसेंट आयोग के द्वारा माना जा सकता है, बी ऑप्शन। बाकी आपको कल भी डिटेल में बताया जाएगा। अट्ठासीवां सवाल, ये आपका भूगोल का सवाल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका उत्तर है सी, ए में चार, बी में तीन, सी में एक और डी में दो। एटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, ए होगा I D U J L A I C. Next question number ninety, ninety number question में आपका उत्तर हो जाता है डी, ए और आर दोनों सत्य किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता। नाइन्टी वन में ऑप्शन संख्या सी यानी थर्टी वन। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये करंट का क्वेश्चन है और इसको आपके अध्यापक कल करा देंगे। Ninety four number question, ninety four number question है जो आपका ऑप्शन संख्या ए हो जाएगा, यानी कि केवल एक। आयुर्वेद महोत्सव दो हज़ार तेईस झांसी में आयोजित किया गया। पिचानवे नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन हो जाएगा डी, जहां पर चित्रकारी और राज्य को मिलान करना था। मधुबनी बिहार हो जाएगा, लेपाक्षी आंध्र प्रदेश हो जाएगा, सी में आपका पट्टचित्र ओडिशा और वारली महाराष्ट्र। नाइन्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन जिसमें बी उत्तर हो जाएगा, यानी इसके अंदर साइंस का क्वेश्चन है, second third sorry fourth third second और वन। नाइन्टी सिक्स में आवृत्ति के बढ़ते हुए क्रम में आपको इन्हें सजाना था। उत्तर प्रदेश से संबंधित अगला प्रश्न है सत्तानवे, यहाँ पर नाइन्टी सेवन नंबर सवाल जिसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन संख्या बी, न तो एक न तो दो। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? चीनी उद्योग प्रारंभ से उत्तर प्रदेश में ही शुरू हुआ था। यहाँ पर सी, ए और दो दोनों सही हैं। मेगापोलिस शब्द का प्रयोग किसने? तो यहाँ पर जीन गोटमैन, ए ऑप्शन नाइन्टी नाइन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका हंड्रेड, हंड्रेड क्वेश्चन आपका सही गुप्तकालीन प्रशासनिक विभाजन का सही अनुक्रम क्या है? भुक्ति, विषय, विधि और ग्राम।
101 उन्नीस अनुसूचित क्षेत्रों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। यहाँ पर उत्तर हो जाएगा सी, एक और दो दोनों। राज्य के नीति निदेशक तत्व के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना है। उत्तर हो गया है बी, ना तो एक, सॉरी एक और दो दोनों, बोथ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 103 हो जाएगा, 103, जिसमें आपको मिलान करना है। कोयला आधारित बिजली संयंत्रों का राज्यों में अवस्थिति। यहाँ पर आप देखेंगे ये क्वेश्चन है, समझ नहीं आएगा ऐसे, आप इसे डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। डिटेल में कल आपके सभी सारे के सारे सेगमेंट को अच्छी तरीके से कराया जाएगा, है ना, डीप एनालिसिस के माध्यम से। अभी आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए, ये केवल आंसर की है, ठीक है दीपाली। आगे देखेंगे यहाँ पर 103 सवाल में आपका उत्तर हो जाएगा डी, यानी ये है आपका कहलगांव जो बिहार के अंदर, खरगोन है जो एमपी के अंदर है, और कोरबा है जो छत्तीसगढ़ में है, कुड़गी है जो कर्नाटक में है। तो उत्तर कौन सा हो गया आप लोगों का? 103 में उत्तर हो गया डी। समझ में आ गई बात अब? ओके, चलिए अगले, कोयला के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। 104 में एक सवाल सही हो गया, एक और दो दोनों, एक और दो दोनों। Okay, next question, question number question number 105, आपको दिवस और दिनांक इनको सूचित करना है कि कौन सा सही है। यहाँ पर आपका सी हो जाएगा, यानी विश्व जनसंख्या दिवस 7 अप्रैल को, आपका विश्व वन्य जीव वन्य जीव दिवस मार्च 3 को, नेक्स्ट हो जाता है विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को, और इसके अंदर एक मिनट, ये थोड़ा सा जी, अब देखेंगे यहाँ पर विश्व जनसंख्या दिवस 105 के अंदर विश्व जनसंख्या दिवस आपका, ठीक है, ये स्वास्थ्य दिवस होता है आपका डी में 3 है, ठीक है, ये ये वाला हो जाएगा सी ऑप्शन, सी ऑप्शन, ठीक है। जनसंख्या दिवस है जुलाई 11 को, और वन्य जीव दिवस है मार्च 3 को, और ओजोन दिवस है 16 सितंबर को, ठीक है जी। तो इसके अंदर सी ऑप्शन आपका ठीक हो जाता है, ठीक है, सी ऑप्शन आपका ठीक हो जाता है। समझ आ गई बात आपको? हाँ जी, ओके। कुछ दिख नहीं रहा, कैसे नहीं दिख रहा भाई? मैंने तो पेपर भी आपका बढ़ाया हुआ है, है ना, बढ़ाया तो हुआ है पेपर, थोड़ा और बड़ा कर लेती हूँ, आप परेशान मत होइए उसके लिए, है ना। ये लो, अब दिख रहा है, ये लीजिए, ठीक है। चलिए अब देख के बताओ मुझे, ग्रेट बैरियर रीफ के संदर्भ में आपको बताना है कौन सा कथन सत्य है, है ना। तो यहाँ पर आपका केवल एक कथन सत्य है, डी ऑप्शन। यदि पिछले वर्ष के एक दिन पहले रविवार था तो कल के एक दिन पश्चात के तीन दिन पश्चात कौन सा दिन होगा? 107वां सवाल। यह आपका यहाँ पर फिलहाल स्टार लगा हुआ है। कल सर जब आपको रीजनिंग का सेगमेंट कराएंगे तो तब आपको सर इसे करा देंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाता है आपका अगला क्वेश्चन नंबर 108। यहाँ पर देखेंगे असर्शन और रीजन का सवाल है, असर्शन और रीजन का सवाल है, इसे आपके कल एनालिसिस में करा दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 109, जिसमें मिनीमाटा रोग के बारे में पूछा गया है। मिनीमाटा रोग के बारे में पूछा गया है। ऑप्शन संख्या सी, मरकरी के प्रदूषित जल के कारण यह यहाँ पर जो है रोग होता है। 110वां प्रश्न 110, इसके अंदर आपका उत्तर हो जाएगा 110 में ए, यानी केवल दो कथन सत्य है 110वें सवाल में। अगला प्रश्न देखेंगे सभी साथी, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसके अंदर हम बात कर रहे हैं भारत में ब्रिटिश काल के निम्नलिखित में से किसके कार्यकाल में पहली बार जनगणना हुई थी? तो option C Lord Mayo. Next question आपका करंट का है, कल करा दिया जाएगा। 113 सवाल भी आपका कल एनवायरनमेंट या ज्योग्राफी वाले अध्यापक आपको करा देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 114 नंबर। अब दिख रहा है भाई, एक बार बताओ, अब दिखाई दे रहा है? अब दिखाई दे रहा है? कोई सीरियस बच्चा एक बार थोड़ा सा दिखाए, बताए मुझे कि अब दिखाई दे रहा है आप लोगों को। रमेश की ऊंचाई 5 फीट है, रमेश की ऊंचाई नैनोमीटर में कितनी होगी? 114वें सवाल में ऑप्शन संख्या ए 152.5 गुणा 10 की पावर 7। 2011 की भारत की जनगणना के अनुसार घटते जनसंख्या घनत्व वाले राज्यों का निम्नलिखित में से कौन सा एक सही क्रम है? 115 में ऑप्शन संख्या डी यानी बिहार, पश्चिम बंगाल, केरल और Uttar Pradesh. Next question, question number 116, यह भी आपका करंट का क्वेश्चन है। 117वें नंबर क्वेश्चन पर आते हैं जिसमें आपका ऑप्शन हो जाएगा डी। ठीक है, पूछा गया है निम्नलिखित अधिनियमों को उनके कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित करना है, तो यहाँ पर फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। ठीक है, लेक्स बंगाल टेनेंसी, आयु की सहमति, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम। अगला प्रश्न आ जाएगा नेक्स्ट नंबर 118वां सवाल, जिसमें पुस्तकों के लेखकों के बारे में आपसे पूछा गया है। Adam Smith, wealth of nation, इसमें हमें सुमेलित नहीं है बताना है, जो हो जाएगी Karl Marx, principle of political economy and taxation. 118 में सॉरी 100 जी, यहाँ पर इसका यह उत्तर हो गया। उन्नीस, उन्नीस में मिरात ए सिकंदरी, मिरात ए सिकंदरी पुस्तक के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? हाँ जी, आप में से कितने बच्चे आए हैं पेपर दे करके, बताएंगे एक बार। मिरात ए सिकंदरी पुस्तक के संदर्भ में कौन सा कथन आपका सत्य हो जाएगा? तो दोनों ही हैं, एक और दो दोनों। नेक्स्ट है 120 सवाल, मैग्नीज उत्पादक क्षेत्र कर्नाटक में स्थित नहीं है, तो इसके अंदर डी श्रीकाकुलम। 121वां सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा या से देश अरब प्रायद्वीप का हिस्सा नहीं है? 121, 2 और 4 यहाँ पर इराक और सीरिया नहीं है। अगला प्रश्न देखेंगे, चंद्रयान थ्री मिशन में चंद्र लैंडिंग स्थल के आसपास भूमि और चट्टानों के तात्विक संयोजन को ज्ञात करने के लिए निम्न में से कौन सा पेलोड प्रयोग किया गया था? 122, यहाँ पर आपका उत्तर हो गया I L S A, A option. 123 में आपके बैंक और उनके एस्टैब्लिश ईयर के बारे में पूछा गया है, अतः 123 सवाल में उत्तर हो जाएगा बी, ए में तीन, बी में चार, सी में दो और डी में one. Next question, question number 124, question number 124 देख लेंगे अच्छे से। यहाँ पर पूछा गया है एम्पेडा की स्थापना 1972 में हुई थी, सही है, इसका मुख्यालय कोलकाता में है, गलत है, अर्थात सही उत्तर चुनना है केवल एक, सी ऑप्शन। दूसरा है कुछ योजनाएं और उनके ईयर बताने हैं जब वो शुरू की गई थी। 125 में आपका उत्तर हो जाता है ए, ए में दो, बी में चार, सी में वन और डी में थ्री। ठीक है, यहाँ पर देखेंगे जी, यहाँ पर आप देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ छब्बीसवां, एक सौ छब्बीसवां सवाल जिसके अंदर उत्तर आपका जो है बी हो जाएगा। ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या भी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गुर्दे की पथरी किसके कारण से बनती है? 127 बी हो जाएगा ऑक्सलेट का क्रिस्टलीकरण, बी उत्तर ऑक्सलेट का क्रिस्टलीकरण। 128वां प्रश्न है जिसके अंदर है कि दिए हुए कथन और कारण दोनों को आपको छांटना है, सही उत्तर की असर्शन रीजन के आधार पर व्याख्या भी करनी है। डी हो गया ए और आर दोनों सत्य हैं किंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। अगला प्रश्न है एक सौ उनतीस नंबर जिसमें पूछा गया है कि प्रथम मानव निर्मित रूबी लेजर के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य हो जाता है। यहाँ पर केवल सेकंड कथन सत्य है, ऑप्शन संख्या सी। नेक्स्ट आपसे पूछा है कुछ त्योहार जिनको कि हमें मैच कराना है, किन राज्यों के साथ में इनका संबंध है। 130 में ऑप्शन संख्या सी, ए हॉर्नबिल नागालैंड के साथ, बी संगाई मणिपुर के साथ, राजहंस पर्व आंध्र प्रदेश के साथ और हेमिस पर्व लद्दाख के साथ। ए इसमें सी उत्तर आपका सही हो जाता है, सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 131 है, जिसमें ऑप्शन संख्या डी दो और चार, यूरोप के किसी देश की राजधानी नहीं है, ऑप्शन संख्या डी दो और चार। अगला प्रश्न देखते हैं 132, जिसमें आपसे पूछा जा रहा है कुछ जोड़े मिलाने के संदर्भ में, केवल यहाँ पर दो यानी कि केवल दो ही सी ऑप्शन में लिखा हुआ है, जो कि सही उत्तर हो जाता है। अगला प्रश्न है एक सौ चौंतीस, एक सौ चौंतीस प्रश्न जो पॉलिटी से है, जिसका उत्तर हो जाएगा ए, यानी अनुच्छेद 124 जो उच्चतम न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना, यह सुमेलित नहीं है। 135 में पिछवाई चित्रकला किस देवता से संबंधित है? श्रीनाथ जी कृष्ण के से संबंधित है। 136 में ऑप्शन संख्या बी केवल एक यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। 137 प्रश्न आपका सीरीज से है, रीजनिंग से, इसका देखेंगे तीन आठ तेरह चौबीस इकतालीस सत्तर में लुप्त संख्या कौन सी है? 117, यानी ऑप्शन संख्या सी। अनुक्रम में अगला भिन्न कौन सा आता है? 138 सवाल ए नौ बटे बत्तीस हो जाएगा। एक सौ उनतालीस सवाल में आपको मैच कराना है, कौन सा ठीक से मैच नहीं हो रहा है। यहाँ पर ऑप्शन संख्या बी जी, भारतीय कृषि प्रणाली अनुसंधान संस्थान वाराणसी, यह सुमेलित नहीं है। लॉर्ड कर्जन के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? यहाँ पर ऑप्शन संख्या ए यानी कि दोनों ही कथन सत्य हैं, एक और दो, एक और दो। अब हमें ये बताइए आप लोग कि आप में से जो बच्चे हैं, देखिए यहाँ पर जो पेपर की थोड़ा क्वालिटी थी वो आप कह सकते हैं कि जब पेपर कराया जाता है, पेपर लगा करके वो थोड़ा सा डाउन ही रहता है, है ना। कल आपको पूरी तरीके से टाइपिंग में, ठीक है, टाइप हुए क्वेश्चन आपके साथ में कराए जाएंगे। सुबह दस बजे से यह आपका कार्यक्रम शुरू हो जाएगा यूपीजी के केशपाल सर के द्वारा। उनके बाद में ग्यारह बजे आपके साथ में जुड़ जाएंगे संजन सर, जो इतिहास के क्वेश्चंस कराएंगे। वहां पर बारह बजे मैं आपको इको का सेगमेंट कराऊंगी। एक बजे जो है आपके नवनीत सर आपके साथ जुड़ जाएंगे। यहीं पर फिर आपका आगे पूरा क्रम यही चलता रहेगा, ठीक है। यहाँ जितने भी क्वेश्चंस हमने कराए, जहाँ पर जो स्टार आदि लगाए गए हैं उन प्रश्नों को कल शामिल किया जाएगा। आपके जो अध्यापक हैं, एक्सपर्ट हैं जो सब्जेक्ट के, वो उनको ज़रूर कराएंगे पूरे डीप एनालिसिस के साथ। जहां पर कोई विवाद की स्थिति बनेगी तो अंतिम रूप से आयोग का उत्तर ही माना जाएगा। आप लोग ऐसे परेशान मत होइए, ठीक है। तो चलिए, ठीक है, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि सारे ही प्रश्नों को आपके अध्यापक करा देंगे, ठीक है। तो आगे इसी प्रकार के अपडेट आपको और भी मिलते रहेंगे। क्वेश्चन पेपर क्योंकि व्हाइट बैकग्राउंड पे है तो थोड़ा सा विजिबिलिटी वहां पर डाउन हो ही जाती है। ग्रुप में क्वेश्चन पेपर डाल दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए साथियों, आप सभी का बहुत धन्यवाद। Thank you so much.